कि मैं रोहित वसे स्विक्रम सिलाय एस कोचिंग इस्टू चौध एफ़ा डिसके इसका शाव्य आज आपके समोग Sato Ecology परियावरण में समत्र já कों समध में से विस्तार से बताना चाहांगा है और परतम परिश्तिकी संध्र सब्द का अर्थ है परियावरण यह तो विभिन अवयावों का अंतह संबंध यह फिर विभिन अवयावों के अंतह क्रिया, तो अर्थात विभिन अवयावों के मध्य अंतह क्रिया, परियावर्ण में क्या कहिलाती है, पारिश्चements की Trans raises के concepts जाता है तो इकोलोजी या फिर पारिस्थिकी में क्या जाता है एकोलोजी सब्द सबसे पहले किस ने डिराइब किया था या दिया था एकोलोजी सब्द सबसे पहले जिसमें एको का अर्थ है वासस्थान यहां लोजी का अर्थ है अध्यान वासस्थान जैसे कि निवास होता है तो मतलब जहां पर वास करने योग्या जो होता है यहां पर रहने योग्या होता है लोजी अर्थात अध्यान जैसे बाइलोजी होता है तो जीवों का अध्यान हो फादर आफ एकोलोजी है अलेकजंडर वान अलेकजंडर वान हमबोल्ट है फादर आफ एकोसिस्टम कौन है फादर आफ एकोसिस्टम जिसने सबसे पहले फादर आफ एकोसिस्टम बर्ल्ड दिया था वो कौन थे तो वो थे एजी वो थे एजी टांसले तो फादर आफ एकोसिस्टम कौन है एजी टांसले और फादर आफ मोर्डन एकोलोजी यह फिर फादर आफ मोर्डन एकोलोजी कौन है फादर आफ मोर्डन एकोलोजी है ओडम E. Odom, sorry, हाँ, E. Odom, then father of Indian ecology कौन है, father of Indian ecology है, राम देव मिस्र, ये ecology के विशाय में सम्कुछ questions थे, और इसके बाद यदि मैं परस्त्रकी की वापिस आऊ, तो परस्त्रकी की व्याक्या या इसकी परिवासा विभिन वज्ञानी को द्वारा दी गई है, जैसे कि इस करम में सबसे पहले जैसे की Peter Hegit, पीठर Hegit द्वारा एक परिवासा दी गई है परस्त्रकी की, पर्ष्टिकी तंत्र में जीवों या फिर जन्तुओं एवं पादपों के मध्य, खाद्य स्रिंखला या फिर भोजन स्रिंखला या फिर फूट चेन के थ्रू परियावन से संबंध ये पर्ष्टिक की कहलाता है अर्थात जन्तुओं एवं पादपों का भोजन स्रिंखला या फिर पोसक स्रिंखला से द्वारा परियावन से संबंध परिष्टिकी तंत्र कहलाता है जीवों में पादप बी आगी यंव जनतु भी आगी ऑर्गनिजम इसको इंगलिस में कहते हैं एक छेटर में उपस्तित प्राकिर्थिक जीवों एवं तत्वों का सकल योग परस्त्रिकी कहलाता है ऐसा किसके अनुस्वार है ऐसा पर्यावरंड के जीवित एवं अजीवित घटकों परियावरंड के जीवित एवं अजीवित घटकों के मध्य के मध्यान का परियावरंड में जीवित एवं अजीवित घटकों के मध्या कि एक परियावरं भूला है तो अजिवित घटक मैंने कहां तो components of the ecosystem components of the ecosystem इसके बाद मेरा यही topic होगा कि इन्होंने किन जीवित घटकों के बारे बात की एजी टॉसले ने तो आप मैं बताऊंगा तो components of the ecosystem दो टाइप को components ने और इसको अजीवित घटक ग मैं कर रहां अजीवित घटक क्या होंगे abiotic components का क्या होंगे abiotic components हो सकते हैं इनको भी हम यदि classify करें और इसको classify करें तो अजीविक घटक या फिर अजयविक घटक या फिर abiotic components तीन प्रकार क्या होते हैं physical components अजयविक घटक या फिर और अजयविक और इनकोंपोनेंट्स तो भातिक घटक और अकार्बनिक घटक और अकार्बनिक घटक और अजयविक घटक या फिर physical component कि दी मैं बात करोंगे physical component जैसे कि light प्रकास या वायमंदल या दाप atmospheric pressure और आद्रता या नमी और तापमान temperature और और इस्थला किरती इस्थला किरती कैसी है मरुस्थल है घास है कैसी इस्थला किरतिया है इस्थला किरती इस्थल क्या किरती उसके पस्चाथ यही क्या है physical components you know organic components organic components कौन कौन से होते हैं फिर कार्बनीक तत्व क्यों से हैं तो carbonic organic components या फिर carbonic अव्याव कौन कौन से हैं या carbonic घटक कौन कौन से हैं तो वो है एको सिस्टम में तो वो है जैसे कि पायो मंडल या गैसे हैं पायो मंडल में उपस्थित गैसे हैं जल में उपस्थित गैसे हैं जल में गैसे होती है जैसे कि जल में घुली भी ऑक्सिजन होती है यह अन्य गैसे हैं इसके बाद चटान चटान में उपस्थित जो तत्वा होत जाते हैं वो सब किसमें आते हैं और गनिक कॉंपोनेंट्स में आते हैं किसमें और गनिक कॉंपोनेंट्स है किसके इको सिस्टम के इसके पस्चाथ तरी मैं इन और गनिक कॉंपोनेंट्स की बात करो इन और गनिक कॉंपोनेंट्स कौन कौन से होते हैं इको सिस्टम के या फि कारवनिक तत्व है या फिर पिन अर्गिनिक घंडा या फिर लिया फिर कोंपोनेंटston यह थे किस में यह सब ही थे अब कोंपोनेंट्ट्स गें अब आते हम बीटा कॉंपोनेंट्स की और बी-टीब कॉंपोनेंट्स क्या क्या आगे are हमारे प्रोडूशर और कंजूमर और कि बाद बाद जो के बाद जो होते हैं इसके बाद जो यह आगे हमारी बाइटिक कॉंपोनेंट्स किसके एकोसिस्टम के अब यह आगे बढ़ू तो जो इकोसिस्टम है एकोसिस्टम की यूनिट्स में आओ एकोसिस्टम की सबसे बड़ी यूनिट कौन सी है तो इकोसिटम की सबसे बड़ी यूनिट है बाइस्पियर बाइस्पिय अब मैं यहीं पर जो ecosystem है में इसके type की बताऊं कि ecosystem कि किटने type होते हैं कि कि कितने प्रकार स्टेम सबसाएं तो मुख्याथा ecosystem दो प्रकार के वते हैं एक होता है प्राकृतिक ecosystem या फिर प्रेटिक पारष्टितिकी नंत्र और लुष हो गया इकको सिस्टम ॐ जो पार्सेय की तंद्र है या फिर नैचुर लिए नैचुरल इकको सिस्टम में वी हम रिखे फिर में कलते हैं उसल मंडल ऑर जल मंडल तो तीन प्रकार के उसल मंडल σथा में परिगए उसल मंडल के पड़िक को हम हम पार्थिक पर्षिकि तंत्र भी कहते हैं यह फिर टेरेश्टीयल कि des攻ek iris इसमें आगे वो इस्थल मंडल के घास के घास के पारिष्टिकी तंत्र का भाग है ऐसे ही इस्थल मंडल का एक और भाग परते हैं वनों का पारिष्टिकी तंत्र वनों में जैसे हिरन पाई जा रहा है बाग पाई जाता है तो वो किसके अंतरगत आगे वनों के पारिष्टि पाई आता है नाक्षणी वह गए यह सब मरुष्थलिय परिष्टिकी तंत्र के भाग हैं तो हमने इस थलिय में तीन मुख्या पड़े कौन-कौन से घास घास का परिष्टिकी तंत्र और मरस्थल का परिष्टिकी तंत्र और वन का परिष्टिकी तंत्र है नो इसके बाद हम जल मंडल पर आए यह फिर हाँ जल मंडल पर आए तो जल मंडल का जो परिष्टिकी तंत्र है उसमें कि उसमें हम दो प्रकार से मुख्यताँ केटिग्राइज कर सकते हैं, लबनिया, लबनिया जल में पार्स्ट्र की तन्त, उसमें क्या क्या आ जाएगा, उसमें समूद्र का पार्स्ट्र की तन्त, समुद्र का लवनियों होता है लो दो यह विधिं घील कोई है जैसे की डैड़ से जहाब सिलाइड वाटर इसमें पाए जता ने सी को उसका प्रकातिति मेर के आएगे जित× जैसे कि सालनेटी की टॉलरेंस अच्छ होगी तो की सब्सक्रा जील का पारस्टी की तंथ्र हो गया। मिधे हो और समू Absolverse के लिए जील का पारस्टी के तंथ्र है। इसके बाद अलब बढ़िया जल का पार्ष्टिकी तंत्र अलब बढ़िया जल में जैसे की नदी का पार्ष्टिकी तंत्र के फिर जर्ने का पार्ष्टिकी तंत्र अब एक और क्वेशन बनता कि जो लैंटिक है लेंटिक क्या है लेंटिक किस पर्षिकी तंत्र का भाग है जल यह पर्षिकी तंत्र में लेंटिक हम नदी के पर्षिकी तंत्र को लोटिख एक होता है लोटिख में नदी के पार्षित कि तंतर में आता है मतलब उनको टम दिया गया है इसके बाद आणा q-am पस्षेत हैं, उनका परिष्टिकी तंत्र, इसके बाद मैं दूसरी केटेगरी प्याहँ, यह था प्राकृतिक परिष्टिकी तंत्र, दूसरी केटेगरी अर्थात मानव अभियंत्रिक परिष्टिकी तंत्र, मैं इंजिनियर इको सिस्टम, तो उसमें क्या क्या आ सकते हैं, उसमासा तक किसी छेत्र कोई भी गेहों का खेत है या आम का बाग है तो उसका परस्टिकी तंत्र क्या है मानव अभियंत्रिक परस्तिकी तंत्र है इसके पस्चात एक्वेरियम या फिर जल जीव साला तो एक्वेरियम का जो परस्तिकी तंत्र है वो क्या है? मानव अभियंत्रिक परस्तिकी तंत्र है इसके बाद अंत्रिक शियान एंतरिक शरान À ग्यान का वो क्या है एलए इंजीनियर येकोस्टम एसे नग है ये फिर अपरस्दिक की तंत्र जो भी होता है वो क्या है उसमें ज चीव होता है वह किस में आते हैं मानो अभीद्र करो फूट्चेन की या फिर फूट्चेन की बात करो फूट्चेन किसे कहते हैं फूट्चेन की जो परिवासा है वो होगी कि विभिन अव्यमों का विभिन अव्यमों का आपस में विभिन अव्यमों के मध्य के संबंद विभिन अव्यमों के मध्य के संबंद की अंतोहक रिय या फिर फूड चेन कहते हैं और विबिन फूड चेन विबिन खाद्य स्रिंख लाओं या फिर विबिन भोजन स्रिंख लाओं से फूड वैब अठाथ खाद्य जाल या फिर फूड वैब का निर्मान होता है तो फूड वैब सब किसके लिए होता है विभिन खाद्य स्रिंख्लाओं से मिलकर फूड वैब का निर्मान होता है अब ज़िए मैं एक पॉइंट मिस हो गया वो होगा यूनिट्स में की इकोसिस्टम के जो यूरिट्स होती है, उसमें एक और आता है, क्या-क्या ओर आता है उसमें, तो food, जो ecosystem है, ecosystem के सबसे fundamental जो इकाई है, वो हम किसे कहते हैं, वो organism ये फिर जीव को कहते हैं, organism को कहते हैं, तो सबसे छोटा जो है, वो कौन है, organism है, organism के बाद क्या आती है, population, population के इस बाद क्या आता है Community और Community के बाद Ecosystem और Ecosystem के बाद Ecosystem के बाद Landscape यदि मैं इसको हिंदी में कहूँ तो जीव कि जीव के बाद जंसंक्याㅋ के समुधाय के बाद जो फिर पार्स्टर की तंत्र है और यह पर उस्थला किरते है тип इसके बाद, यदि मैं अपने टॉपिक पर वापस आऊ , तो जो बायटिक कोंपोनांस है जो मैंने कोंपोनेंट्स आफ इकोंट्र में बएतिक कंपोनेंट्स , क्या क्या थे ग्यूट्स थे प्रोडूश्र और अधू़र्स, ओर प्रिकार से एक दूसरे से जुड़ेवे हैं। मुस्जरे मिं पिरामिट्स पर्म में पढ़ सकते मैं। जैसे कि हम पिरामिट्स के फॉर्म में कैसे पढ़ते हैं तो तीन प्रकार के हम पिरामिट्स इन में बनाते हैं पहला पिरामिट बनता है पहला पिरामिट बनता है पिरामिट ऑफ नंबर्स सेकेंड होगा पिरामिट ऑफ बायो मास और थर्ड हम पढ़ेंगे पिरामिट ऑफ Technology, Pyramid of, यदि हम सबसे पह människor of numbers की कुद करें, Pyramid of numbers में, सबसे पहले जो Pyramid of number सबसे ज्यादा जिस organisms के number होंगे इन तीनों में से producer, consumer और de accompose Mate so वो होगा प्रोडूसर के, सब पिरामिड में वे सबसे नीचे कौन आता है, तो producers आते हैं, पिरामिड में second number पे कौन आता है नीचे से उपर की और यदि हम चलेए तो फिर primary consumer फिर secondary consumer और फिर tertiary consumer तो यह इसका नीचे से उपर को क्रम है पिरामिड में तो इसमें हमें सांव कौन सा पिरामिड बनता है पिरामिड of numbers में upright रैड या फिर सीधा पिरामिट बनता है really इसके बादि पिरामीड तुख पैमिए आध क्या होता है जितने भी जीव उसमें पाई जा रहे जैसे फिरामिट इस आरेया रहे हैं वो क्या कहलाएंगे वो कहला Aaron तंतर में पाई जा रहे बोगा क्या को कहलेंगे और चैनली आप गण्यू और छेश्चताates दोनों में अलग-अलग पिरामिड बनते हैं जैसे कि इस पेया 12 yourself की जो बायो मास का पिरामिट या फिर जी भार का पिरामिट बनेगा वो सीधा बनेगा या फिर अप्राइट बनेगा और जो जैसे कि एक एक जामपल दो तो जो घास होगी उसमें या फिर जो वन है उसका जो जी भार होगा वो बागों से या फिर जो अंत में या फिर टॉप का पिरामिड बनेगा और जलिया पारिस्टिकी तंत्र में यह पिरामिड उल्टा बनता है इसमें क्या होता है कि जो प्रोडूशर्स होता है उसका जीवार सबसे कम होता है और जो कार्निवोर्स होते हैं उनका जीवार अधिक होता है जैसे कि समुद्र में जो फाइटो प्लैंक हैं उनका जो जीवार होगा और जो सार्क्स होंगी बड़ी बड़ी टॉप कार्णिवर्स होंगे उनका जीवार अधिक होगा तो जीवार का जो पिरामिड होता है वह जल जली ये पारिस्टिकी तंत्र का उल्टा होता है और इस तले पारिस्टिकी तंत्र का सीधा होता है इस इसमें, इसमें एक रूल बी, होता है और मैं रूल की बात कहार। 10% रूल इसमें क्या है, कि जो भी ऊर्जा, सबसे पहले तो सबसे बड़ा उर्जा का सुर्षी सूर्या है सूर्य से वही उर्जा सभी पार्षिकी तंत्र पर जूर्जा कि हम बात कर रहे हैं कौन सी उर्जा उसका प्रोडूसर्स ने उर्जा ली है उसका हर टॉपिक लेवल पे 10% ही फिर इस्थानांतरित होगा बागी का 90% वो इस प्रक्रिया में उत्सर्जित हो जाता है यहीं मतलब वो नस्था नहीं होगी, जैसे कि इसलब होगा प्रोडियूसर्ण के निने गषित वो उत्ताजित हो जाएगी परनतु यह स्थानांतरित हो सक्था परनतु नहीं हो सकती है तो वह स्थाना औरत केवल, 10 परतिसत होगी हर ट्रॉपिक level में टापिक level किसको कहा火 हमें तो producer प्राइमिरी कंजूमर, secondary consumer इनको मैं ट्रॉपिक level कहाँ हो सक स्थर कहाँ रहा हूं क्योंकि हर प्रॉपिक level में हर level में क्या हो रहा है प्रोटिसर से 10 % ब्राइमीरी कंज्यूमर में जा रही है और व्रें सौ पर तो चलह है घुक बढ़ाय का फॉफवर को तो उसमें कितना एक भाक पहँचे गा उसके बाद उसको अगर बाज चीन खाती है चार ये पाच ट्रोपिक लेवल सब की सीमी तरे दें क्योंकि उसके बाद उर्जा का जो लेवल है वो धिरे धिरे घटा रहता है और फिर नगंडने बराबर हो जाती है उर्जा उर्जा श्थाना अंतर्ण इसके पस्चात जो उर्जा का जो पिरामिड बनेगा वो सीधा बनेगा सबसे ज्यादा उर्जा प्रोडिसर की होगी और सबसे कम उर्जा टॉप कार्णिवोर्स की होगी अब एदि मैं आगे बात करूं कि जो अब आटिक कॉंपोनेंट्स थे से तो जो इसमें में कॉंपोनेंट्स हैं वो है नाइट्रूजन नाइट्रूजन हो गया ऑक्सिजन हो गया कार्बन हो गया इनकी हम साइक्ल्स पड़ रहे हैं तो नाइट्रूजन जैसे की एट्मस्पेर में 78% नाइट्रूजन उपस्तित है तो जो पेड़पौदे हैं य या फिर nitrate की form में कौन convert करता है? तो nitrogen fixation bactérias जो होता है या फिर जो lightening होती है उससे भी nitrate की form में change होता है कौन? nitrogen. N2 या फिर N2 में 22N है वो triple on की form में भो थित है तो उनको ड्रेक्ट वो grand नहीं कर सकते है पादब जो N2 है उसको nitrate रूप में एक तो डलहनी फसले जो होती हैं जो भी डाल वाली फसले हैं उसमें उनकी जड़ों में एक राइजोबियम बैक्टीरिया पाई जाता है राइजोबियम बैक्टीरिया वो नाइट्रोजन को नाइट्रेट की फार्म में कनवर्ट करता है ऐसे ही अन्य जो अबायोटिक कॉंप झाल झाल